जमशेदपुर के ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में बढ़ते डेंगू के मामले को देखते हुए जिला दंड अधिकारी सह उपायुक्त ने कई दिशा निर्देश और सतर्कता बरतने की अपील की थी। लेकिन शहर में जगह जगह पर कचरों का ढेर डेंगू और Chikungunya जैसी बीमारी को और सक्रिय कर रहा है। इस कचरे के उठाव के लिए अगर समय रहते Nagar Nigam एवं नगर निकायों द्वारा तत्परता नहीं दिखाई गई तो Chikungunya और डेंगू के खतरे से निपटा नहीं जा सकेगा। शहर जमशेदपुर का हाल ये है कि यहाँ के बड़े बड़े अस्पतालों में फ़िलहाल बेड खाली नहीं है। एक तरफ डेंगू का मामला लगातार बढ़ रहा है और वहीं अस्पताल में बेड खाली नहीं होने पर ये एक डरावना रूप ले रहा है। बीते दिने बढ़ते डेंगू के मामले को देखते हुए उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने स्वास्थ्य विभाग के पद अधिकारियों एवं स्वास्थ्य कर्मियों को ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में घर घर जाकर जागरूक करने एवं सतर्क रहने की मुहिम चलाने को कहा था। साथ ही दिशा निर्देश एवं सतर्कता बरतने की अपील भी की गई थी, क्योंकि केवल इस बीमारी से सिर्फ जागरूकता और सतर्कता ही बचा सकता है। बिल्कुल, सतर्कता ही हमें इस बीमारी से बचा सकती है, लेकिन क्या सिर्फ सतर्कता लोगों को और आम जनता को ही दिखानी पड़ेगी और Nagar Nigam और नगर निकाय के लोग खामोश बैठे रहेंगे? सरकार एक तरफ लोगों को जागरूक रखने की बात तो ज़रूर कर रही है, लेकिन अपने Nagar Nigam और नगर निकाय के अधिकारियों को क्यों निर्देश नहीं दे रही है कि कहीं भी इलाके में कचरे का अंबार लगने ना दें, पानी को जमा होने ना दें। आखिर नगर निकाय और Nagar Nigam इस पर तत्परता क्यों नहीं दिखा रही है? ये तस्वीर देखकर नहीं लगता कि जिस दिशा निर्देश पर काम करने की आवश्यकता Nagar Nigam एवं नगर निकायों को होनी चाहिए थी, वो पूरी ईमानदारी से अपना काम कर रहा है या फिर लोगों की ज़िंदगी की कोई परवाह ही नहीं है। क्योंकि इस तरह से कचरे के ढेर पर जब बरसात का पानी गिरता है तो ये कचरे बदबू में तब्दील हो जाते हैं और सड़ने लगते हैं और पानी जमा हो जाता है और इन्हीं जमे हुए पानी में एडिस नाम का मच्छर पनपता है, जिसके काटने से डेंगू फैलता है और ख़ासकर ये मच्छर दिन में काफ़ी सक्रिय होता है। इसलिए डेंगू से बचने के लिए अपने शरीर को अच्छे तरीके से ढकना और साफ़ सफाई का पूरा ध्यान रखना। कहीं किसी टायर या किसी ख़राब बर्तन में जमे हुए पानी को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जमे हुए पानी से ही इस मच्छर की पैदावार होती है। साथ में तेज़ बुखार, बदन हाथ एवं जोड़ों में दर्द को नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें और डॉक्टर से ज़रूर दिखाएं।